नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। आज बाजार में खबरों के दम पर भारी पिटाई पड़ी। तीन खबरें बताता हूं। पहले HDFC bank, जिसने आज बाजार को पूरी तरीके से लाल निशान में करने का काम करा। दूसरा, पावर मंत्री आर के सिंह जी की तरफ से एक बयान जिसकी वजह से IEX का शेयर ध्वस्त हो गया पूरी तरीके से। और तीसरा, सरकार की तरफ से एक अनाउंसमेंट आई कि पेट्रोल डीजल के दाम आने वाले कुछ दिनों में दस रुपए प्रति लीटर तक घट सकते हैं, जो कि हमारे आपके लिए काफी पॉजिटिव है। लेकिन ये सब चीज ना शॉर्ट टर्म के लिए होंगी, लेकिन उसकी वजह से आज कुछ स्टॉक्स टूटे हैं। तो ये तीनों ही टॉपिक्स को डिस्कस करता हूं आप सभी के साथ। सबसे पहले शुरू करना चाहूंगा पेट्रोल डीजल वाली खबर के साथ, क्योंकि यहां पे काफी कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं भाई मेरे को तो लग रहा था बढ़ेंगे। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये जो सरकार है ना, आपको भी पता है, हमें भी पता है, जब इलेक्शन आता है सामने तो सरकार दिल जीतने के लिए, लोगों को आकर्षित करने के लिए अलग-अलग चीजें करती है। इस समय चीनी के दाम कम रहे तो सरकार ने चीनी कंपनियों के लिए एक्सपोर्ट बंद कर दिया, पेट्रोल के लिए एथेनॉल नहीं बना सकते, कर दिया, लेकिन चीनी के दाम आपको और हमें सस्ते मिलेंगे। इस समय चरका, स-, चावल के दाम महंगे ना हो जाएं तो सरकार ने एक्सपोर्ट पे लिमिट लगा दी, तो आपको और हमारे लिए चावल महंगा नहीं होगा। सरकार हर वो पर्याप्त कोशिश कर रही है जिससे महंगाई बढ़ ना जाए, क्योंकि महंगाई बढ़ गई इस समय स्पेशली तो चार महीने बाद इलेक्शन पड़ा है। हर व्यक्ति कह देगा यार सरकार तो भैया बहुत महंगाई कर रही है, ये तो खराब है मामला। जो रिसेंट होता है ना वही पब्लिक देखती है। तो यहां पे सरकार हर एक पर्याप्त कोशिश कर रही है कि लोगों के लिए सारी सुविधाएं दी जाएं। तो सरकार अभी इलेक्शन से पहले पेट्रोल डीजल के दाम भी कम करने की तैयारी में है। हालांकि इलेक्शन के बाद वो पोस्ट इलेक्शन वो फिर वापस धीरे-धीरे बढ़ जाने हैं, आपको मुझे हमें सबको पता है। लेकिन अभी क्या हुआ, पेट्रोल और डीजल के दाम घटेंगे ऐसी खबर आ रही है, ऑफिशियल नहीं है लेकिन खबरें आ रही हैं हवा में। और इसी के दम पर आज पूरा oil marketing space like BPCL, HPCL, IOC इन स्टॉक्स में गिरावट आते हुए दिखी। अब मैं स्टॉक स्पेसिफिक बात करता हूं। पहले पहले बीपीसीएल को देख लेते हैं कि कितना टूटा है कितना नहीं टूटा है, क्योंकि न्यूज तो दी और न्यूज इनके लिए नेगेटिव है, बट कुछ खास नहीं टूटा, फ्लैट ही बंद हो गया। आईओसी की बात कर लेते हैं एक बार। आईओसी तो हरे निशान में बंद हुआ है तो कोई फर्क नहीं पड़ा। वही है, इस पे जो न्यूज है ना ये ऑफिशियल नहीं है तो मार्केट ने कोई रिएक्शन दिया नहीं। हिंद पेट्रो भी एग्जैक्टली वही रहा। अब ये स्टॉक अगर टूटते भी हैं तो भी कोई टेंशन लेनी नहीं है, क्योंकि टेक्निकली बहुत स्ट्रांग हो रहे हैं, आगे पीछे हो गए अपना फ्रेश लाइफ हाई लगाने की तैयारी में तीनों ही कंपनीज, और इस पर मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूं। ये हो गई आपके लिए पहली खबर। दूसरी खबर थी आपके लिए सबसे बड़ी, वो थी HDFC bank. HDFC bank के नंबर्स देखोगे तो वो न्यूट्रल है, लेकिन अंदर कॉन्कॉल में एलडीआर लोन डिपॉजिट रेशियो जो होता है वो कम हो गया। यानी कि सिंपल सी भाषा में इन्वेस्टर्स कम बैंक से ये जानना चाहते हैं आप डिपॉजिटर्स को अपनी तरफ कैसे आकर्षित करोगे, कैसे अपना काशा रेशियो बढ़ाओगे।
तो बैंक का मानना है कि हम पहुंचेंगे दोबारा से 42 के कासा रेशियो पे 42 परसेंट पे। कासा यानी कि current and saving accounts but अभी तो ये 37 पे आ चुके हैं। अब इसको बढ़ाने के लिए ऑब्वियस यानी कुछ ना कुछ खर्चा भी करना पड़ेगा, लोगों को आकर्षित करेंगे तो मे बी एडवर्टीजमेंट करना पड़े, स्टाफ बढ़ाना पड़े, ब्रांचेज ओपन करनी पड़े, कुछ तो करना पड़ेगा। मे बी इंटरेस्ट रेट ही बढ़ाने पड़े लोगों के लिए ताकि और ज्यादा पैसा इनके पास डिपॉजिट हो। ऑब्वियस है, तभी तो आएंगे लोग डिपॉजिट करने, क्योंकि कंपटीशन तो कम है नहीं यहाँ। सबसे बड़ी बैंक जरूर है, लेकिन आपके लिए कंपटीशन तो बहुत खड़ा है ना, हर कोने कोने पे बैंक आ रही है। तो मार्केट का ये मानना है कि अभी इनके पास डिपॉजिट बढ़ नहीं रहे हैं, और अगर ये डिपॉजिट बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो इनके मार्जिन्स घट जाएंगे, नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स, यानी कि खर्चा करेंगे तो मार्जिन्स अपने आप घट जाएंगे। खर्चा करना पड़ेगा अपनी तरफ डिपॉजिट्स को लाने, लाने के लिए। तो शेयर का प्राइस टूटा है, लेकिन मेरा मानना है कि शेयर का प्राइस जो, जो आज 9% टूटा है ना यार, ये हाथी 9% आपको गिरता हुआ दिख रहा है, ये मौका है, अपॉर्चुनिटी है टोटल। और बहुत सारे लोग कमेंट भी कर रहे हैं, भाई मैंने 1550 पे शेयर्स लिए हैं, मैंने 1600 पे ले रखे हैं, मैंने अभी और गिरेगा तो और लूंगा। आप बहुत अच्छा कर रहे हो, ट्रस्ट मी, आप बाजार से हटके कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो। बस इतना याद रखना कि पूरी पोर्टफोलियो एक तरफ और HDFC bank एक तरफ, ऐसा ना हो जाए, ठीक है जी। एवरेजिंग करी जाती है और हमेशा करनी चाहिए, लेकिन पोर्टफोलियो भी देखनी है। मेरी हजार रुपए की पोर्टफोलियो है, मैं सौ रुपए HDFC bank में लगा दूंगा, बीस रुपए और एवरेज कर लूंगा ज्यादा से ज्यादा। उस बीस में से भी दस अभी करूंगा, दस और गिरावट में करूंगा, यानी कि मैं टोटल पोर्टफोलियो का बारह परसेंट का वेटेज दे सकता हूं, उससे ज्यादा नहीं दूंगा। मेरी पोर्टफोलियो सौ हजार रुपए की है और मैंने पांच सौ रुपए तो पहले ही HDFC में लगा रखे थे, अभी एवरेज करते समय सौ और लगा दूं तो छह सौ रुपए, यानी कि साठ परसेंट पोर्टफोलियो मेरी HDFC bank है, ये नहीं होने दूंगा मैं। तो ये चीज जरूर याद रखना। तीसरी बड़ी खबर IEX के लिए, और इसके लिए खराब है, बेहद खराब है, क्योंकि इसके फाइनेंशियल्स पे इंपैक्ट आ रहा है भैया सीधे। सरकार कह रही है, पावर मिनिस्टर कह रहे हैं कि मार्केट कपलिंग जल्दी ही आएगी और आवश्यक है, आवश्यकता है उसकी। मार्केट कपलिंग में मार्केट शेयर जो IEX का सबसे ज्यादा है वो टूट जाएगा, क्योंकि फिर सरकार से होते हुए सारे ऑर्डर्स निकलेंगे, और ये IEX के धंधे को खत्म करने की बात है एक तरीके से। तो मेरे को लगता है इसके लिए तो बहुत ही नेगेटिव है ये स्टॉक, नहीं एवरेज करना चाहिए इस भाव पे भी। अदरवाइज मैं पॉजिटिव था, मेरे 2024 का स्टॉक था ये, बट जब सरकार ही हाथ धो के पीछे पड़ जाए तो क्या ही कर सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी डिटेल वीडियो थी, होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.